नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। देखिए आज के सेशन में algebra का एक अलग वैरायटी हम लेने वाले हैं। अगर आप ऑब्जर्व करें तो लगातार हर साल अगर आप सीपीओ की बात करें, सीजीएल की बात करें, सीएचएसएल की बात करें, तो इस वैरायटी पे लगातार क्वेश्चन आ रहा है और ये फिक्स वैरायटी है जिसके अंदर बदलाव भी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो आज की क्लास के अंदर हम ये चीज़ देखने वाले हैं कि ये जो बदलाव आ रहा है इसे कैसे पकड़ना है और इस वैरायटी पे जो भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, उसे जल्दी से कैसे करना है। अब देखिए खाली ये नहीं है कि आपको फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला आपने लगाया, मल्टीप्लाई किया, डिवाइड किया, लिखा लगातार और फिर आंसर निकाला। जैसे कि आपने इससे पहले वाले सेशन में भी देखा था, हमने एक वैरायटी ली, उसके अंदर चेंज देखा कि चेंज किस किस तरीके से हो सकता है और एग्जाम में किस हिसाब से पूछा जा रहा है। तो बिल्कुल अपडेटेड वर्जन के साथ और अपडेटेड क्वेश्चन के साथ आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं पढ़ाऊंगा आपको बेसिक इसका कि भाई जो वेराइटी है ना, इसका बेसिक ये है और इस हिसाब से ये बनता है। आइए देखते हैं। सबसे पहले देखिए जो फॉर्मेशन है x square plus y square का होल स्क्वायर, ठीक है, इस फॉर्मेशन पे क्वेश्चन रहता है। अगर आप देखते हैं x4 plus y4 plus 2 x square y square, ठीक है। अब एक जनरल फॉर्मूला है आपका, x की पावर 4 प्लस y की power 4 plus x square 2 x square y square. अगर मैं इसे रीअरेंज कर देता हूँ थोड़ा, तो थोड़ा रीअरेंज करने के बाद देखिए फॉर्मूला क्या बन जाएगा। तो इसकी ना अलग अलग फॉर्मेशन है। अब इसी के अंदर आप फॉर्मेशन देखते हैं, मैं इसे लिखता हूँ अगर, तो x square plus y square का होल स्क्वायर माइनस, देखिए आखिर तक जरूर देखिएगा, बेहतरीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और सीखने को मिलेगा ऐसा कि 5-10 सेकंड मैक्सिमम लगेंगे क्वेश्चन को आंसर करने में, इस टाइप के क्वेश्चन को। आपने देखा, इसे आपने लिख दिया x square plus y square plus root 2 x y into x square plus y square minus root 2 x y, ठीक है। यानी a plus B और a minus B, ये एक फॉर्मेशन बन गई, जनरल फॉर्मूला बन गया x की पावर 4 प्लस y की पावर 4 का, ठीक है। सबसे पहली चीज़ है आपको ये पता होना चाहिए कि ये फॉर्मूला आया कहाँ से, ये फॉर्मूला यहाँ से आया और इस पे बेस क्वेश्चन लगातार एग्जाम में आ रहा है। पर इस पे बेस जो क्वेश्चन है वो खाली यहाँ तक ही सीमित नहीं है, ये चीज़ें और भी बदल रही हैं। कभी कभी क्या होता है कि भाई अगर ये x की पावर 4 प्लस y की पावर 4 इधर है, ठीक है, कभी कभी ये वाला पार्ट उठ के इसके नीचे आ जाता है, कभी कभी ये वाला पार्ट उठ के इसके नीचे आ जाता है। ठीक है, तो ये सब तो वेरिएशन होगा ही होगा। आज के सेशन में देखिए बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, यानी एग्जामिनर क्या सोच के क्वेश्चन बना रहा है लगातार, वो एक थिंकिंग आपको मिलेगी। और मेन बात ये होती है कि उस थिंकिंग का मैच करना, अगर आप उस थिंकिंग को मैच कर लेते हैं तो चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। ये क्वेश्चन यहाँ तक ही सीमित नहीं है, इसमें एक वैरायटी और बनती है। आइए देखते हैं दूसरी वैरायटी इसमें क्या बनती है। X की पावर 4 प्लस y की पावर 4 का होल स्क्वायर, x की पावर 4 प्लस y की पावर 4। स्टार्ट करते हैं वहीं से फॉर्मूले से, x square plus y square का होल स्क्वायर। आपने पढ़ा x की पावर 4 प्लस y की power 4 plus 2x square y square. अभी आप ये देखिएगा कि इसी के अंदर ही आपने किसी बुक में नहीं देखी होगी वो चीज़ जो मैं अभी आपको बता दूंगा कि इसके अंदर चीज़ें कैसे कैसे बदल सकती हैं। अगर आप इसे देखते हैं ध्यान से, मैं लिखता हूँ x की पावर 4 प्लस y की power 4 plus x square y square. अब इसमें से एक कम हो गया तो एक इधर चला जाएगा, x square plus y square का whole square minus x square y square. अब ये क्या हो गई है कि बहुत बेहतरीन फॉर्मेशन हो गई। ये फॉर्मेशन देखिए आगे कहाँ बनेगी, आगे बनेगी यहाँ x square plus y square plus x y, x square plus y square minus x y. तो ये फॉर्मेशन बन गई आपकी ये। ठीक है, देखिए ध्यान रखना है इस फॉर्मेशन को, आप कोई भी पेपर उठा लें अभी करंट में, कोई भी, मैं कह रहा हूँ लगभग हर एग्जाम में आपको इस पे भी इस क्वेश्चन मिलेगा। ठीक है, कि ये वैल्यू अगर आपको निकालनी है तो एक वैल्यू ए प्लस वाली, एक वैल्यू ए माइनस वाली आपको मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। अब ध्यान से समझने वाली बात यहाँ पर जो बहुत बेहतरीन चीज़ है, जो लगातार आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब देखिए वो क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर मैं देखता हूँ इसे, देखिए अगर मैं इसे a मान लेता हूं और इसे मान लेता हूं b, ठीक है, अगर मैं इसे a मानता हूं, इसे मानता हूं b, तो x square plus y square की वैल्यू आ जाएगी आपकी a plus b by 2, ठीक है, जो आपको ध्यान रखनी है। X square plus y square अगर आपको निकालना है तो ये प्लस ये डिवाइड बाय 2। अगर मैं xy की वैल्यू निकालता हूँ तो ये क्या आ जाएगी, a minus b by 2। तो ये दो बहुत बेहतरीन फॉर्मूले हैं जिसमें आपका बहुत ज़्यादा टाइम बचेगा जब आप क्वेश्चन करेंगे। एक फॉर्मूला ये है जिसपे बेस क्वेश्चन बनता है, कभी ये पूछ लिया जाता है, कभी ये पूछ लिया जाता है, कभी इनमें से कोई छोटा सा पार्ट पूछ लिया जाता है। पर ऐसा नहीं है कि जब भी ये पूछा जाए आप पूरा फॉर्मूला लिख रहे हैं फिर आप मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर रहे हैं। पूरा लिखने के बाद लिखना नहीं है, ध्यान रखना है, या तो ये निकल सकता है या पीछे वाला निकल सकता है। आगे वाला पार्ट निकलेगा तो ये प्लस ये बाय 2, पीछे वाला पार्ट निकलेगा तो a minus b by 2, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी फॉर्मेशन बन जाएगी, ठीक है। तो ये आपका टाइप हो गया कि इस पे बेस अगर क्वेश्चन आएगा तो आपको किस पे काम करना है। अभी हम बेसिक पे काम कर रहे हैं, ठीक है। अब बात आती है इस पे कि भाई बदलाव क्या आ सकता है। ये तो रहा बेसिक चीज जो अभी तक थी, अब इसके अंदर बदलाव क्या संभव है वो देख लेते हैं। आइए देखते हैं। अब देखिए मैंने आपको बताया x square plus y square का होल स्क्वायर। अब ऐसा जरूरी नहीं है, ऐसा भी हो सकता है कि भाई x square minus y square का होल स्क्वायर हो जाए, ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता है। तो इस पे बेस भी आपको क्वेश्चन मिल सकता है आने वाले एग्जाम में। अगर मैं ध्यान से देखता हूँ, x की पावर 4 प्लस y की power 4 minus 2 x square y square. अगर मैं दोनों तरफ x square Y square घटा देता हूँ, x square minus y square का whole square minus x square y square equals to x की पावर 4 प्लस वाई की power 4 minus 3 x square y square. अब देखिए ऐसा करने से क्या हुआ, एक फॉर्मूला बन गया आपका, जैसे वो था x square minus y square plus x y, x square minus y square minus x y, और ये बराबर आ गया किसके, इसके 4 प्लस वाई की power 4 minus 3 x square y square. तो ये एक बहुत बेहतरीन और इम्पोर्टेंट फॉर्मूला बन गया आपका, जो मैंने देखिए अभी आपको बता दिया। आने वाले एग्जाम में चाहे प्री हो या मेंस हो, उसमें आपको ये देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। अब इसके अंदर भी दो चीजें मिल रही हैं आपको, दो चीजों की वैल्यू मिलेगी यहाँ पर। अगर हम वो दो चीजें देखते हैं तो वो क्या है, वो दो चीजें हो गई आपकी ये X square minus y square, आप इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर ये a है और ये b है तो आप बोलेंगे a plus b by 2। ऐसे ही आप xy की वैल्यू निकाल सकते हैं। xy की वैल्यू अगर आपको निकालनी है तो a minus b by 2, ये फॉर्मेशन बन जाएगा। ठीक है, x square minus y square plus x y, x square minus y square minus x y, a square minus b square equals to a minus b, a plus b, ये फॉर्मेशन बन गई। अगर मैं इसे a लिखता हूँ, इसे b लिखता हूँ, या तो क्वेश्चन बनेगा ये निकालने के लिए या ये निकालने के लिए, और ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है जिसमें दोनों चीजें निकालनी हो। ठीक है, तो ये था हमारा अभी तक का बेसिक पार्ट कि भाई जो चीजें आ रही हैं वो किस किस तरीके से घूम सकती हैं और उसमें आपको क्या ध्यान रखना है जिससे आपका सॉल्यूशन 10-15 सेकंड का रहे और पेन फ्री रहे। अब आते हैं हम क्वेश्चन पे। ठीक है, कि क्वेश्चन हमें इस पे किस तरीके से मिलेंगे। तो अभी क्लास के अंदर हम जो क्वेश्चन ले रहे हैं वो सभी क्वेश्चन आपको लगभग CPO SI 2019, CGL 2018, CGL 2017 में इनमें आए हुए क्वेश्चन मिलेंगे जो अभी हम क्लास में ले रहे हैं। ठीक है, क्योंकि एक वैरायटी हमने फिक्स कर ली, इस पे बेस कहीं भी क्वेश्चन आए कैसा भी घूमे हमें पहले से पता होना चाहिए। और लास्ट तक जरूर देखिएगा, लास्ट में बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा, यानी कि जो बदलाव अभी आ रहा है, जैसे कि पिछले सेशन में भी आपने देखा होगा कि मैंने लास्ट में दो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आपको कराए थे जो आने वाले बदलाव पर है। आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका ये, ठीक है, ये क्वेश्चन है आपके सामने, x square minus x y plus y square equals to 2 x power x square y square y 4 equals to 6। अब हमने अभी अभी फॉर्मूला पढ़ा बिल्कुल डायरेक्ट, ठीक है, आपने पढ़ा कि भाई ये बराबर होगा ये इंटू ये के, ठीक है, अभी हमने फॉर्मूला पढ़ा था, आप देखें अगर तो ये वाला, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा था अभी, जिस पे मार्क किया हुआ मैंने ये, कि अगर ये है तो ये प्लस वाला माइनस वाला मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अब मैं क्वेश्चन पे आता हूँ, क्वेश्चन है आपका ये, तो क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि आपको वैल्यू निकालनी है प्लस वाले की माइनस वाले की, दो दे रखी है। ये अगर 6 है, 6 को 2 से भाग करेंगे, आंसर हो जाएगा 3, सी आपका आंसर आ जाएगा। यानी लिखना कुछ भी नहीं है, ठीक है, कंप्लीटली पेन फ्री सॉल्यूशन है, पर इसमें पेन फ्री करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो बेसिक फॉर्मूला था, ठीक है। अभी आगे आगे जैसे जैसे जाएंगे आप ये देखिएगा कि बदलाव क्या हो रहा है, क्या आप उसे पेन फ्री कर पा रहे हैं, और वो सिखाऊंगा मैं आपको। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये a की पावर 4, सेम उसी फॉर्मूले पे क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन एग्जाम के हैं। आप प्रीवियस ईयर पेपर खोलिए, सभी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। अब आपको एक बात पता लग गई, आपने जब कॉन्सेप्ट पढ़ा, आपने ये पढ़ा कि भाई ये बराबर होता है, एक प्लस वाली वैल्यू होती है, एक माइनस वाली वैल्यू होती है। माइनस वाली वैल्यू क्या आ गई, ये आ गई, ठीक है। अगर ए बी निकालना होता है, अगर ए बी निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, ये वाली वैल्यू में से ये वाली वैल्यू घटा देते हैं और 2 से भाग कर देते हैं। ये था ना यहाँ पर, ये रहा, ये था ना कि भाई प्लस वाली वैल्यू और माइनस वाली वैल्यू को घटा देंगे और 2 से भाग कर देंगे। सीधा यहाँ पर आते हैं। अब आपने देखा यहाँ पर, इस पे अगर हम देखते हैं, आपने देखा कि भाई ये प्लस वाली वैल्यू है, ये माइनस वाली वैल्यू है, क्योंकि 8 ही है, 8 को 4 से भाग करेंगे माइनस वाली वैल्यू आ जाएगी जो कि 2 हो जाएगी। तो 4 माइनस 2 डिवाइड बाय 2, तो 2/2 आंसर 1 आ जाएगा, यानी 1 आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, कुछ भी नहीं करना। देखिए पूरा सेशन आप ध्यान रखिएगा, केवल स्टार्टिंग में जो फॉर्मूले कराए ना वो माइंड में रखने हैं। प्रीवियस ईयर का कोई भी क्वेश्चन हो इस वेराइटी पे, डेफिनेट बात है, आप बहुत जल्दी कर लेंगे। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए वहां पर मैंने कंप्लीट डिटेल में नहीं लिखा, अब ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने। ये अभी करंट का सीपीओ का क्वेश्चन है, सीपीओ 2019 इसका क्वेश्चन है ये। 21 ये दे रखा है, ये आपको 3 दे रखा है। सीधी सी बात है भाई, अगर ये 21 है और ये 3 है, अगर मैं 21 को भाग कर देता हूँ 3 से तो क्या मिलता है, 7 मिलता है। तो यानी माइनस वाली जो वैल्यू मिलेगी वो 7 मिलेगी। अब आपसे पूछ लिया गया ये, आपको ये तो नहीं पता, पर आप इसकी वैल्यू जरूर निकाल सकते हैं। आपने ये पढ़ा था कि दोनों को सब्ट्रैक्ट करके, ठीक है, दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है, प्लस वाली वैल्यू को और माइनस वाली वैल्यू को, और 2 से भाग करना है। 3 में से 7 गया, 3 में से 7 गया, क्या आएगा, -4 आएगा। 3 में से 7 गया डिवाइड बाय 2, तो ये क्या हो गया, -4 हो गया। ठीक है, -4 को 2 से डिवाइड करेंगे। एक बार दोबारा से देख लेते हैं, एक बार मैं क्वेश्चन भी चेक कर लेता हूँ जरा। क्वेश्चन है आपका 21 3, ठीक है, हाँ ठीक है। क्वेश्चन आपने देखा 3 - 7 -4 हो गया, -4 अपॉन 2, -4 अपॉन 2 क्या होता है, -2 होता है। ये किसकी वैल्यू मिल गई है आपको, xy मिल गया। पर आपको ये थोड़ी निकालना है, आपको निकालना है इसका 4 गुना। 4 गुना कितना हो गया, -8। 4 गुना हो गया आपका -8।
इंटू 4। अब देखिए तो समझाने के लिए मैंने लिखा, पर अगर आप इन क्वेश्चंस को करेंगे, आप ये थोड़ी लिखेंगे, आप डायरेक्ट देखिए 21 को 3 से भाग किया 7 आ गया, 3 में से 7 गया -4 आ गया, 2 से भाग करेंगे -2 आ गया, -2 से गुणा किया -8 आ गया। सी ऑप्शन आपका आंसर आ गया। केवल वही बच्चा समझ पाएगा जो स्टार्टिंग से देख रहा है, लगातार फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो Pen Free Habit अगर बिल्ड करनी है उसके लिए पहले से आपको काम करना पड़ेगा। ये मैं कोई आपको रटने का तरीका नहीं बता रहा, ये कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट इस हिसाब से चल रहा है कि भाई दो फॉर्मूले यहाँ मल्टीप्लाई में है, उनमें इसी चीज़ की वैल्यू निकल सकती है, या तो x square plus y square निकालिए या एक्स वाई की। अब जरूरी नहीं है कि आपसे सबसे पहले वाला क्वेश्चन जैसे पूछा गया था सीधा मल्टीप्लीकेशन पूछा जाए, ऐसा भी हो सकता है x square plus y square पूछ लिया जाए, या x square plus y square का होल स्क्वायर भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे तो सीपीओ का ही क्वेश्चन था, देखिए। अब मैं आता हूँ इस क्वेश्चन पे, ठीक है। ये भी आपका सीपीओ का ही क्वेश्चन है। 133 ये है, ये 7 है, ठीक है। एक वैल्यू 133 है और एक वैल्यू ये 7 है, ठीक है, हाँ बिल्कुल ठीक है। अब आप देखते हैं कि भाई प्लस वाली वैल्यू क्या मिलेगी, ये तो माइनस वाली है। अगर मैं 7 से भाग करता हूँ, आप देखते हैं 7 एकम 7 बचा 6, 7 3 63, 19 हो जाएगा। तो ये क्या आ गया आपका 19 आ गया। 19 क्या आ गया, ए की वैल्यू आ गई। आपने पढ़ा था 19 माइनस 7 डिवाइड बाय 2, तो ये आपका 6 आंसर आ जाएगा। देखिए जब भी आप पूरा सेशन देख लेंगे ना, पूरा सेशन देखने के बाद एक बार प्रैक्टिस करिएगा क्वेश्चन सामने रखकर कि हाँ भाई क्या वाकई में कुछ सीखा है हमने। पूरा सेशन देखने के बाद ये जज करना और ये देखना कि भाई प्रीवियस ईयर में जितने भी पेपर में क्वेश्चन आए हैं क्या आप कर भी पा रहे हैं, ठीक है। क्योंकि ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के ही हैं, यानी आपने कुछ नहीं लिखना, क्वेश्चन अगर सामने है तो माइनस के साथ प्लस वाली निकलती है, प्लस के साथ माइनस वाली वैल्यू निकलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, और ये आपका सीजीएल का क्वेश्चन है, अभी करंट में आया हुआ क्वेश्चन है सीजीएल में, ठीक है। ये वैल्यू आपको दे रखी है, एक्स वाई आपको 12 दे रखा है और आपको वैल्यू निकालनी है इसकी, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है जो आपके सामने है, अगर आप ध्यान से देखें इसे आप क्या लिख सकते हैं, इसे आप लिख सकते हैं x square plus y square का whole square minus x square y square equals to क्या हो गया, 481 हो गया।
देखिए वैसे तो आप इसमें ना वैल्यू पुट करके भी कर सकते हैं, x की जगह 4 रखिए और y की जगह 3 रखिए, आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि x और y positive integer है, पर उसके अंदर भी आपको चेक करना पड़ेगा। 4 और 3 आपने यहाँ रखा, फिर यहाँ पर रखेंगे, फिर इंडिविजुअली स्क्वायर 4 करके ऐड करके चेक करेंगे ये आ रहा है नहीं आ रहा। अगर आप यहाँ देखते हैं, यहाँ देखने वाला पार्ट देखिए आपके सामने है। आपने देखा अगर ये वैल्यू इसके बराबर है, इसकी वैल्यू कितनी है, 12 है। 12 का स्क्वायर होता है 144, 144 अगर उधर जाएगा तो कितना बन जाएगा, 625 बन जाएगा। 625 का अगर आप रूट करेंगे, क्योंकि x square plus y square की वैल्यू रूट करने पर आएगी जो कि 25 हो जाएगी। तो आप देखते हैं अगर ये 25 है, इसमें से 12 जाएगा, 13 आपका आंसर हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो अच्छा क्वेश्चन है, आप वैल्यू डाल के भी कर सकते हैं और वैसे भी कर सकते हैं, पर मेन बात है कि पहले से आपने ये वैरायटी पे काम कर रखा हो। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। काफी सारे क्वेश्चन लिए हैं देखिए मैंने इस वैरायटी के काफी सारे क्वेश्चन। ठीक है, ये भी आपका CGL 18 में इसका क्वेश्चन है शायद, या तो CGL 18 में इसका है या CPO का है। ठीक है, करंट का ये, लेकिन इसी साल का। ये आपके सामने है इक्वेशन और आपको वैल्यू निकालनी है इसकी। अब देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको माइनस वाली वैल्यू निकालनी है, ठीक है, क्योंकि x square plus y square कैसे निकलता है, प्लस वाली वैल्यू और माइनस वाली वैल्यू को जोड़ दो और 2 से भाग कर दो। पर अगर आपको माइनस वाली वैल्यू निकालनी है तो वो वैल्यू क्या आएगी, वो वैल्यू आएगी इसको इससे भाग करके। जब आप इसको इससे भाग करते हैं, ठीक है, तो 21 कटेगा 3 से 7 बारी में, 256 कटेगा 16 से 16 बारी में, तो आ गया 7/16। ठीक है, 7/16 आ गया आपकी नेगेटिव वैल्यू। अब प्लस वाली वैल्यू और माइनस वाली वैल्यू को ऐड करने के बाद आता है ये, तो ये आ गया 7 प्लस 3, 7 प्लस 3 10/16। ठीक है, बटा 2, बटा 2 हो जाएगा, पर इसके साथ 2 भी है बाहर, तो 2 से 2 कट जाएगा, आंसर आ जाएगा 5/8। तो 5/8 आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये अभी करंट का ही क्वेश्चन है, एक बार दोबारा से देख लेते हैं। देखिए मेन बात यह है कि आपकी अप्रोच क्या रहती है। आपको ये बताया कि भाई प्लस वाली वैल्यू होगी, माइनस वाली वैल्यू होगी। अगर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर निकालना है, प्लस में से माइनस वाला घटाओ और 2 से भाग कर दो। अगर एक्स वाई निकालना है, घटाना नहीं प्लस करना है, अगर घटाते हैं तो एक्स वाई की वैल्यू मिलेगी। ठीक है, तो आपने इससे इससे डिवाइड किया, क्या आ गया 7/16, दोनों को ऐड करेंगे 10/16, पर उसे 2 से भी तो भाग करेंगे, पर 2 यहाँ पर भी लगाए, 2 से 2 कट गया, 5/8 आपका आंसर हो गया। ठीक है, आप ये देखिए कितना काम करना पड़ रहा है आपको, कितना लिखना पड़ रहा है, केवल नंबर नंबर पे काम करवा रहा हूं मैं, कोई x square y square x y कुछ भी नहीं लिखना। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
अब ये भी आपका CGL mains का ही क्वेश्चन है, 18 मेंस का, ठीक है। अगर आप पैटर्न देखते हैं, पैटर्न समझिएगा बहुत ध्यान से, a की पावर 4, b की power 4, a square b square, a square b square a b, तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा कि जो फॉर्मूला हमने पढ़ा था a square plus b square minus a b, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब मेन टास्क क्या है? मेन टास्क है कि भाई इसे सॉल्व करना। सॉल्व करने के लिए देखिए हम डिजिटल सम अगर लगाने की कोशिश करते हैं, आप देखते हैं इसके अंकों का योग कितना है, 9 है, 0 हो गया, 8 4 12 4 16 2 18, ये भी 0 हो गया, ठीक है। बचा ये 4 और 6 10, 10 का मतलब हो गया अंकों का योग 1, तो यानी जिसका डिजिटल सम 1 होगा, तो डिजिटल सम कॉन्सेप्ट हमें यहाँ लगाना है। तो आपने देखा जिसका DS 1 होगा वही ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। आपने देखा 5 4 9 ये 1 नजर आ रहा है, 5 4 9 ये 4 नजर आ रहा है, 8 10 12 3 नजर आ रहा है, 8 10 और 2 12 3 नजर आ रहा है, यानी बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए फॉर्मेशन क्या आ रही है, अगर मेरे को ये चेक ही करना होता तो मैं इसे लिखता थोड़ी इतना, मैं इसे सीधा देखता यहाँ पर 1 9 9, ये तो 0 हो गया, बचा 1, जिसके अंकों का 1 है वही ऑप्शन आपका आंसर हो गया। पर उससे भी पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भाई ये फॉर्मेशन कौन सी है। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें फॉर्मेशन का ही नहीं पता होगा। क्यों नहीं पता? क्योंकि इसका फॉर्मूला तो कहीं ना कहीं देख लिया पर इस पर ज़्यादा काम नहीं किया। आज का जो सेशन रखा ना मैंने, या पिछला सेशन जो रखा था, वो दोनों सेशन स्पेशली इसलिए रखे गए थे कि इस वैरायटी को पूरी तरीके से मजबूत करने के लिए। तो आज के सेशन में भी अभी लास्ट तक जैसे जैसे जाएंगे आप देखेंगे क्वेश्चन किस हिसाब से घुमा हुआ मिल सकता है, जो आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा पर एग्जाम में जरूर मिल सकता है। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। A square plus b square equals to x a b y है, ये आपको निकालना है। अब अगर ध्यान से देखें, ध्यान से देखने वाला पार्ट ये है कि अगर किसी बच्चे ने वो कॉन्सेप्ट जरूर पढ़ा हो जो मैंने बताया, ठीक है। अगर किसी ने ये क्लास कर रखी है तो ये क्वेश्चन 5 सेकेंड, मुश्किल से 5 सेकेंड का है, क्योंकि डायरेक्ट फॉर्मूला है। देखिए फॉर्मूला हमने कहाँ किया था, ये फॉर्मूला हमने किया था भाई यहाँ पर स्टार्टिंग में किया था, ठीक है। अगर हम देखते हैं ध्यान से, आपको बताया गया था कि भाई अगर a4 plus b4 है या माइनस है तो दूसरे वाले में क्या आएगा, प्लस आ जाएगा, यानी इसका आंसर क्या होगा, a square plus b square plus a b root 2।
और आप देखते हैं a square plus b square क्या है आपका, x है, और ये क्या है ए बी, ये y है, ठीक है। तो x plus √2y, ये यहाँ पर आपका √2y है, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, x plus √2y, ये आपका आंसर हो गया x plus √2y। अब ये भी एग्जाम का ही क्वेश्चन था। अब होता क्या है देखिए, जब हम चीज़ें पढ़ लेते हैं ना, उसके बाद हमें लगता है यार हाँ ये तो बहुत आसान हो गया, क्या ये एग्जाम में आया होगा। सिलेक्शन का भी बिल्कुल तरीका यही है, एक बार सिलेक्शन लेने के बाद ऐसा लगता है कि यार सिलेक्शन लेने में तो कुछ है ही नहीं, क्या इतनी आसान चीज़ है सिलेक्शन लेना। तो मेन बात यही रहती है कि अगर आपकी डायरेक्शन सही है ना, तो आपको थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा, पर एक टाइम बाद आपको लगेगा हाँ यार चीज़ें मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा दिमाग को एडजस्ट करना है। यानी ये देखना है कि भाई एग्जामिनर किस हिसाब से पेपर बना रहा है, क्या मैं जो पढ़ रहा हूँ कहीं ऐसा तो नहीं है कि बहुत पुरानी चीज़ें मैं पढ़ रहा हूँ, कहीं कुछ चीज़ ऐसी भी होनी चाहिए कि भाई जो आज तक एग्जाम में नहीं आई पर आने वाले एग्जाम में मिल सकती है। जैसे कि आज हम आखिर तक जाएंगे तो 2 से 3 क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको किसी भी बुक में या किसी भी एग्जाम में अभी तक नहीं मिले होंगे, पर आने वाले एग्जाम में जरूर मिल सकते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन है बहुत अच्छा। अब इस क्वेश्चन की खास बात देखिए क्या, अब ये क्वेश्चन कॉमन नहीं रहा, ठीक है। x4 plus y4 minus x square y square, question एक बार वेरीफाई कर लेते हैं पक्का। x4 plus x square y square, ये मुझे डाउट था, ठीक है। ये आपको दे रखा है और ये आपको ये भी दे रखा है, और निकालने वाला पार्ट आपके सामने है। अब देखिए आपने ये बात पढ़ी कि भाई इसकी वैल्यू अगर 24 है, माइनस वाले की 4 है। अगर मैं पूछता सीधा आपसे कि भाई प्लस वाले की कितनी होगी, आप सभी बताए थे 6 आंसर होता, ठीक है। तो प्लस वाली वैल्यू क्या आ गई, वो 6 आ गई, माइनस वाली क्या है, वो 4 है, ठीक है, माइनस वाली 4 हो गई। अब आपने देखा कि भाई ये वैल्यू आपको निकालनी है, या तो क्वेश्चन बन गया आपका इस तरीके से, इसके साथ ये क्वेश्चन भी बन सकता है, या इसी के अंदर वो इस तरीके से भी पूछ सकता है, ठीक है। और मेन चांस ये है कि वो ऐसा पूछे, क्योंकि देखिए आप जानते हैं कि इस वैरायटी के अंदर आप ये वैल्यू भी निकाल सकते हैं। अब कुछ क्वेश्चन हमने देखे जिसके अंदर आपसे केवल यही वैरायटी पूछी गई, कुछ क्वेश्चन हमने देखे जिसके अंदर आपसे केवल यही वैरायटी पूछी गई। अब ये क्वेश्चन ऐसा आ गया जिसके अंदर आपसे दोनों ही वैरायटी पूछ ली गई। अब आप देखते हैं ऊपर वाली वैल्यू, ऊपर वाली वैल्यू आपको पता है 6 प्लस 4 बटा 2, और नीचे वाली वैल्यू आपको पता है 6 माइनस 4 बटा 2। अब बटा 2 मैंने नहीं लिखा क्योंकि मेरे को अनुपात निकालना था, ठीक है। तो ये 10 आ गया, नीचे 2 आ गया, आंसर 5 आ गया। बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कितना पार्ट आपने लिखा, जो बच्चा लगातार कनेक्टेड है शुरुआत से वो समझ रहा है चीज़ों को, ठीक है, कि भाई इसमें स्टेप आपके मिनिमाइज हो सकते हैं। केवल और केवल ध्यान रखने वाली बात है, एक पर्टिकुलर फोकस रखना है एक छोटी सी चीज़ पर, और वही हमने यहाँ पर किया। अब ऐसा जरूरी नहीं है ना कि इसके साथ क्वेश्चन वैसे ही बने, इस तरीके से भी बन सकता है, ठीक है। ये आने वाले बदलाव पे क्वेश्चन है। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है ये, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर अगर हम देखते हैं बहुत ध्यान से कि भाई ये तो 21 है, ये 7 है, माइनस वाली वैल्यू क्या होगी, 3 हो जाएगी। अभी अभी मैंने पीछे देखा कि भाई मैं x upon y plus y upon x की वैल्यू निकाल सकता हूँ, ठीक है, इसकी वैल्यू मैं निकाल सकता हूँ, पर मुझसे पूछिए ये, अब यहाँ से यहाँ जाना काम आसान है, n² minus 2, ठीक है, कि इसका पूरे का स्क्वायर करेंगे, 2 घटा देंगे, यहाँ पर पहुँच जाएंगे। अब अगर आप देखते हैं ध्यान से, ये वैल्यू कैसे निकलेगी, ये वैल्यू तो भाई वैसे ही निकलेगी जैसे पीछे निकली थी। अगर आप देखते हैं x square plus y square, 7 plus 3 10 हो गया, बटा 2 हम नहीं लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि बटा दो बटा दो दोनों में आएगा। 7 माइनस 3 आ गया 4, बटा 2 आ गया, ठीक है, 4 आ गया, बटा 2 हमने नहीं लिखा, ठीक है, ये आ गया 10/4, 10/4 आ गया, ठीक है, जिसे मैं बोल सकता हूँ 5/2, ठीक है। अब ये कैसे आया, ये तो वैसे ही आया जैसे पीछे आया था। अब किसी बच्चे ने वो ही नहीं कर रखा तो ये कैसे करेगा, तो ये भी बदलाव पे क्वेश्चन है आपके कि भाई आने वाले टाइम में आपको इन पे भी बेस क्वेश्चन इस तरीके से मिल सकते हैं। अब आपको यहाँ से यहाँ जाना है तो क्या होगा, 5/2 का स्क्वायर माइनस 2, तो ये कितना हो गया आपका 25/4 माइनस 8, ठीक है, तो 4 माइनस 8, 25 माइनस 8 17 हो गया, 17/4, यानी ए ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको आने वाले एग्जाम में मिल सकते हैं। मेरा मानना ऐसा है कि सपने देखें 190 प्लस के, ठीक है, तो उसके हिसाब से काम करना तो बहुत ज़रूरी है। अगर आप उसके हिसाब से काम नहीं करेंगे तो ऐसा रहेगा कि हर साल ये लगेगा आप फिर बेसिक से पढ़ते हैं, आप फिर बेसिक से पढ़ते हैं, और आप बेसिक से ही पढ़ते रह जाएंगे और दुनिया आगे निकल जाएगी। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि भाई जो भी चेंज आ रहा है लगातार उसे अडेप्ट करना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे।
अभी आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 11th question है, एक बार देख लेते हैं, बिल्कुल सही लिखा है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन किस पे है? ये क्वेश्चन है आपके बदलाव पर, यानी जो मैंने बताया था कि भाई जरूरी नहीं है। अब जैसे ये क्वेश्चन आप देके देखिए किसी को, मैं आपसे अभी बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन आप किसी को देके देखिएगा, आपको पता लगेगा कि भाई उस बंदे ने वैरायटी करी नहीं रखी है। और ये कहाँ पढ़ी थी हमने, अभी स्टार्टिंग में बताई थी मैंने आपको, ये बताई थी मैंने यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर बताई थी आपको, आपने ये कॉन्सेप्ट पढ़ा, यहाँ पर आपको ये बात बताई गई कि भाई ये वैल्यू दे रखी है अगर, इसका मतलब है दो वैल्यू ये मिल सकती हैं, ठीक है। और ये वैल्यू अगर निकालनी है तो प्लस वाली और माइनस वाली को जोड़ के दो से भाग करना है। अगर मैं आता हूँ वापस यहाँ पर, अगर आप वापस आते हैं यहाँ पर, ठीक है, अब मैं वापस आता हूँ यहाँ पर, तो आप देखते हैं कि भाई ये तो वही वैल्यू है, ये प्लस वाली वैल्यू है, माइनस वाली वैल्यू क्या आ जाएगी, 28/7 4 आ जाएगी, ठीक है। और ये वैल्यू अगर निकालनी है तो 7 + 4/2, तो 11/2 आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन देखे देखिएगा अपने फ्रेंड वगैरह को, पता लगेगा आपको कि भाई हाँ क्वेश्चन में कुछ बदलाव है या नहीं है। मेन बात यह कि हम बुक पे डिपेंडेंट हैं कि भाई लगातार बुक में जो क्वेश्चन आ रहे हैं उन्हें ही लगातार करे जा रहे हैं, और करने के साथ साथ ये भी नहीं देख रहे कि भाई कितना लिखा जा रहा है, हम लिखे ही जा रहे हैं, लिखे ही जा रहे हैं, लिखे ही जा रहे हैं। आप ये देखिएगा आज की पूरी क्लास में भी अभी मैं दिखाऊंगा आपको हमने कितना लिखा है, केवल नंबर नंबर लिखे हैं, और वो कब हो सकता है जब पहले से पैटर्न दिमाग में एग्जिस्ट हो। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब देखिए आ जाते हैं इस तरीके के क्वेश्चन पे। अब आपने ये देखा कि जैसे मैंने आपको पिछले सेशन में बताया कि भाई एग्जामिनर क्या कर रहा है, एग्जामिनर केवल ये कर रहा है कि एक फॉर्मूला पकड़ लिया उसने, ठीक है, उस फॉर्मूले के हिसाब से चेंज कर दिए। और बच्चा क्या कर रहा है, बच्चा ये कर रहा है कि जब वो क्वेश्चन पेपर में आ जाता है ना फिर उसे सॉल्व करने लग जाता है, पर वो पहले से तैयार नहीं हो रहा उस चीज़ के लिए। तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि भाई पहले से तैयार होना पड़ेगा। अब आप देखते हैं जैसे ये क्वेश्चन दे रखा है, आपने पढ़ा अभी आज कि a की पावर 4 प्लस b की पावर 4, ठीक है, हमने फॉर्मूला पढ़ा था a square plus b square plus √2ab, ठीक है, और यहाँ पर था √2ab minus के अंदर। क्वेश्चन में एक बार चेक जरूर कर लेता हूँ, बिल्कुल सही है question. A x square b y square c x y d x square e y square f x y, ठीक है, a plus b plus c d e f हो गया, ठीक है। अगर आप देखते हैं इसे ध्यान से समझिएगा, 2x की पावर 4 प्लस 3y की पावर 4। अब a की पावर 4 प्लस b की पावर 4 बराबर होता है a square plus b square plus √2ab 6 √2 xy into a square plus b square minus 6 √2 xy। ठीक है, ये आ गया, ये जनरल पैटर्न आ गया। पर मेन बात यह है कि क्वेश्चन वो जो आपने देखा ABCD में लगातार बन रहा है, वो क्यूब वाले फॉर्मूले पे बनेगा ऐसा किसी ने नहीं कहा, वो किसी पे भी बन सकता है। मैं क्लास में बच्चों को कराता हूँ, मैं कहता हूँ देखिए ट्रिग्नोमेट्री पे भी ऐसे ही क्वेश्चन बन सकता है, और मैं क्लास में कराता भी हूँ कि भाई इस टाइप के चेंजेस आपको पहले से पकड़ने पड़ेंगे। अगर पहले से तैयार नहीं है तो 190 प्लस का सपना तो भूल ही जाइए। अब आप यहाँ कंपेयर करते हैं, अगर कंपेयर करने से मुझे पता लगा कि भाई ए की जगह क्या आ जाएगा, ए की जगह 4 आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि 4 नजर आ रहा है। बी की जगह क्या आ जाएगा, 9 आ जाएगा, ठीक है। सी की जगह क्या आ जाएगा, सी की जगह आपको दिख रहा है 6 √2, ये प्लस में है, ठीक है, ये प्लस में है। अब मैं आता हूँ DEF पर, डी की जगह क्या आएगा, फिर 4 आ जाएगा, ई की जगह क्या आएगा, फिर 9 आ जाएगा, और एफ की जगह क्या आ रहा है, एफ की जगह आ रहा है आपका फिर 6 √2, ठीक है, ये आ गया। क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार, DEF बिल्कुल सही है, D plus E minus F, ये माइनस एफ है, एक सेकंड रुक जाइए, मैं देख लेता हूँ। यहाँ पर माइनस एफ है, प्लस एफ नहीं है, इसे मैं करेक्ट कर देता हूँ। मेन बात है कि आप वो चीज़ समझें कि भाई चीज़ आपकी बन क्या रही है, और वो समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये माइनस एफ हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर भी चेंज हो जाएगा आपका, ठीक है, यहाँ पर भी आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है, तो 4 + 9 + 6 √2 माइनस 4 + 9 माइनस 6 √2, तो 4 और 9 तो कट गया, आंसर आ गया 12 √2, 12 √2 यानी सी ऑप्शन, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक बार दोबारा से समझिए बात को। ठीक है, मेन बात पता है क्या है? मेन बात ये नहीं है कि आपने आंसर सही निकाला ये या नहीं निकाला, मेन बात है कि आपको पहले पता है कि भाई इसके अंदर इस इस तरीके से क्वेश्चन बन सकता है, वो सबसे महत्वपूर्ण चीज है। तो आपको यहाँ से देख के पता लगना चाहिए तो भाई वही फॉर्म आ गई जो मैं लगातार पढ़ता था। अब आपकी परफेक्शन अच्छी हो, चीजें पहले से देख रखी हैं तो देखिए टाइम लगेगा कम, और अगर पहले से नहीं देख रखी तो पहले फॉर्मूला ही याद करना पड़ेगा, रिकॉल करना पड़ेगा, फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, फिर आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, ये अपकमिंग चेंजेस पर है। जो अपकमिंग चेंजेस मैंने लिख दिया, आने वाला बदलाव। और एक बात और कहूंगा यहाँ पर कि भाई जो बदलाव के लिए तैयार है, जो बदलाव के लिए तैयार है वो सिलेक्शन के लिए तैयार है। ठीक है, ऐसा इसलिए कि भाई अगर सिलेक्शन लेना है तो नंबर अच्छा करना ही पड़ेगा। नंबर अच्छा उसी बच्चे का आएगा जिसे एग्जिस्टिंग चीज़ तो आती है जो अभी तक एग्जाम में आनी है, साथ के साथ उसे ये भी पता हो कि ये चीज़ें किस किस तरीके से बदल सकती हैं और मैं इस पे किस किस तरीके से काम करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने, ये भी आने वाले बदलाव पर ही है। ध्यान से अगर आप देखते हैं, ठीक है, अगर आप ध्यान से देखते हैं तो a की पावर 4, b की power 4, a square b square root a b, ठीक है, √2ab, ठीक है, 3 7 21 दूनी 42। अगर आप देखते हैं x की जगह क्या आएगा, फॉर्मूला डायरेक्ट वही वाला लगाया है हमने, ठीक है, कि भाई x की पावर 4 प्लस y की पावर 4 है। मैंने जब क्लास स्टार्ट करी थी ना, आपको ये बताया था कि भाई ये फॉर्मूला जरूरी नहीं है, वैसे मिले आपको एक फॉर्मूला इस तरीके से भी आया था कि भाई x square plus y square plus √2xy है, ठीक है, √2xy है आपका बराबर होगा x square plus y square minus √2xy के। ठीक है, तो x square plus y square plus √2xy, x square plus y square minus √2xy। तो अगर आप देखते हैं x की जगह क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा। ठीक है, y की जगह क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, 7 आ जाएगा, और z की जगह क्या आ जाएगा, √42। ठीक है, ये आ जाएगा कि 3, 7 और √42, इसका स्क्वायर करेंगे, 3 का स्क्वायर कितना हो गया, 9 हो गया, ये कितना हो गया, 7 का स्क्वायर 49 हो गया, √42 का स्क्वायर करेंगे 42 हो जाएगा, तो 49 और 9 58 और 42 100 हो जाएगा। बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन दिखने में अलग सा लगेगा, बस ये देखिए दिखने में कितना अलग सा लग रहा है, और आपको ये भी लगेगा कि हाँ यार क्वेश्चन चेंज पर तो है पर कॉन्सेप्ट नहीं बदला, कॉन्सेप्ट वही है जो अभी तक आता था। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। आखिरी क्वेश्चन करते हैं आज की क्लास का, और उम्मीद करते हैं कि क्लास से बहुत कुछ सीखा होगा आपने। ये आपके सामने क्वेश्चन m की पावर 4। अब देखिए ये क्वेश्चन कहाँ पर गया, दो तरीके से फॉर्मूले बनना है अगर आपने ध्यान से ऑब्जर्व करा हो। a4 plus b4, एक तो बनता है इसका फॉर्मूला और एक बनता है इसका a4 plus b4 plus a square b square. दो फॉर्मूलों पे हम लगातार काम कर रहे हैं, स्टार्टिंग से हमने किया। अगर आप देखते हैं ध्यान से, a square b square a b, a square b square a b, a की पावर 4 b की पावर 4 और ए स्क्वायर बी स्क्वायर। ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, a square plus b square minus a b, ये आ जाएगी। यानी ये पूरी वैल्यू बराबर होगी किसके, इसके बराबर होगी। ठीक है, जो हमने जनरल फॉर्मूला पढ़ा है स्टार्टिंग में ही पढ़ा, ये फॉर्मूला था आपका यहां पर, कहाँ गया, ये रहा। ठीक है, ये था फॉर्मूला आपका। आपने देखा यहाँ पर a की पावर 4 प्लस b की power 4 plus a square b square, अगर ये वाला पार्ट इसके नीचे आ जाएगा तो बचेगा केवल ये माइनस के साथ। ठीक है, और वही चीज हमने यहाँ देखी है इस क्वेश्चन के अंदर। अगर आप आते हैं वापस इसी क्वेश्चन पे, अब हमने ये देखा कि भाई यहाँ पर आपने देखा यहाँ पर a4 b4 a square b square, नीचे a square b square a b, साथ में आ जाएगा माइनस साइन। अब कंपेयर करना है और आंसर करना है। a √3 की वैल्यू अगर 9 है तो a की वैल्यू आ जाएगी आपकी, a की वैल्यू कितनी आ जाएगी सोचिएगा, और ये सोचिएगा क्या ये 2 सेकंड में पता लगा आपको, 3 √3 आ जाएगी। ठीक है, तो 3 √3 का स्क्वायर ठीक है, 3 √3 का स्क्वायर, b √2 की वैल्यू कितनी है, 16 है। b √2 की वैल्यू अगर 16 है तो b की वैल्यू क्या आ जाएगी, 8 √2, 8 √2 का स्क्वायर माइनस c का स्क्वायर, c √3 mn। अगर इसे √3 से भाग कर देते हैं तो बचेगा 4 √3, 4 √3 मैं लिख देता हूं यहाँ पर, स्क्वायर करेंगे, ठीक है, ये आ गया। अब आप देखते हैं ध्यान से, 8 अट्ठे 64, ठीक है, 64 दूनी 128, ठीक है। एक बार दोबारा से देख लेते हैं, क्वेश्चन आपका बिल्कुल करेक्ट है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। A √3 m square plus ये 8 √2 4 √3, बिल्कुल सही है जी, ठीक है। अगर आप देखते हैं ध्यान से, 3 √3 का स्क्वायर और 4 √3 का स्क्वायर, टोटल मैं करता हूँ, टोटल यहाँ लिख लेते हैं, 3 तिया 9 तिया 27, 8 अट्ठे 64 दूनी 128 माइनस 4 चौक 16 तिया 48, ठीक है। अब आप इसे टोटल करते हैं, अगर 128 प्लस 127 कितना हो गया, 155 हो गया। 155 में से 48 जाएगा, 107 आपका आंसर हो जाएगा, यानी हम बोलेंगे बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि भाई आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा और समझ बहुत अच्छे से आया होगा। मेरी आगे भी प्रयास यही रहेगा कि आपको बढ़िया से बढ़िया क्वेश्चन और बढ़िया से बढ़िया कॉन्सेप्ट देने की, कि भाई जो भी चीज़ आपको दी जाए वो मजबूती के साथ दी जाए, ना केवल उतना ही बताया जाए जितना है, पर उसके लिए भी तैयार किया जाए जो आने वाले समय में बदलाव के रूप में आपको पेपर में दिखेगा, ठीक है। क्योंकि ऐसा बहुत होता है, देखिए हम लगातार पढ़ते तो हैं, पर पढ़ने के बाद पेपर में जब बैठते हैं तो चीज़ें बिल्कुल नई नई सी लगती है। तो पेपर में कोई चीज़ आपको नई ना लगे, इसलिए ये सेशन लगातार आप लोगों के लिए ला रहे हैं। तो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे अगला सेशन भी हम बहुत बेहतरीन और जल्दी से जल्दी ला सकें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए और लगातार देखते रहिए, ठीक है। जय हिंद।